नमस्कार और सलाम, स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखेंगे एक नया कंसेप्ट जिसका नाम है लिस्ट कंप्रहेंशंस। हमने कुछ वीडियो पहले लिस्ट कलेक्शंस देखा है और भी कई कलेक्शंस देखे जैसे सेट, टपल और डिक्शनरी। यहाँ पर हम देखने जा रहे हैं एक नया कंसेप्ट जिसका नाम है लिस्ट कंप्रहेंशन। अब इस पर आने के पहले मैं कुछ आपको बेसिक्स बताता हूँ। जैसे मान लीजिए हमने एक स्ट्रिंग वेरिएबल क्रिएट किया जिसका नाम है माई स्ट्रिंग, इसमें हम स्टोर कर रहे हैं हेलो। इसको रन करते हैं तब ये वेरिएबल क्रिएट हो जाएगा और इसमें हेलो ये वर्ड सेव हो जाएगा। अगर इसको कॉल करते हैं हम तो आउटपुट मिल जाएगा। अब मान लो मुझे हर एक कैरेक्टर को नए लाइन में प्रिंट करना है, तो हम सिंपल इसके अंदर क्या कर सकते हैं, इस वेरिएबल में फॉर लूप इस तरीके से लगा सकते हैं जो हमें पता है, for I in my string colon enter. Tab करेंगे तो सेकेंड लाइन पे एंटर करेंगे तो टैब आ जाएगा सेकेंड लाइन पे ऑटोमेटिकली। डेटा ब्रिक्स में अगर आप है प्रिंट आई, स्क्रॉल करते हैं नीचे तो इससे आउटपुट आ जाएगा, कुछ इसमें नया नहीं है। अब हम क्या देखना चाह रहे हैं, ये यही काम मैं कुछ अलग तरीके से भी कर सकता हूँ और जो हम चीज़ देखने जा रहे हैं उसको हम कहते हैं लिस्ट कंप्रहेंशंस। अब हो सकता है कि पहले ही एग्जाम्पल में आपको समझ ना आए, बट कोई दिक्कत की बात नहीं, दो तीन एग्जाम्पल्स में जब आगे दूंगा तो आप इसको समझ जाएंगे। सबसे पहले हमें मालूम है अगर हमें लिस्ट बनाना है तो हम क्या करते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट्स का इस्तेमाल करते हैं और उसके अंदर आइटम्स को लिखते हैं। मान लीजिए हमें एक लिस्ट बनाना है जिसका नाम है my list is equal to ये लिखा। अब यहाँ पर हम अक्सर क्या करते हैं, आइटम के नाम लिखते हैं। अब आइटम के नाम ना लिखते हुए मैं एक चीज़ लिखता हूँ यहाँ पर। पहले स्टेटमेंट पे फोकस कीजिए, I for I in my string. अब देखिए लॉजिक क्या है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर कुछ भी लिख रहे हैं मतलब क्या लिस्ट हो गया, पहली चीज़। अगर हम सिर्फ इतना सिलेक्ट करते हैं for I in my string, ये क्या एक फॉर लूप है। इसके पहले वाली जो चीज़ है ये अब तक कभी नहीं देखी हमने। तो इस इन चीज़ों को इकट्ठा हम जब करते हैं इसको हम कहते हैं लिस्ट कंप्रहेंशंस। तो लिस्ट कंप्रहेंशन क्या टेक्निक है, एक लाइन ऑफ स्टेटमेंट होता है जिसमें तीन चीज़ें लिखी जाती है। पहला होता है एक्सप्रेशन, दूसरा है फॉर लूप और तीसरा है if statement. If statement compulsory नहीं है, लेकिन एक्सप्रेशन और फॉर लूप जरूरी है। अब मैं अगर इसको रन करता हूं तो ये मेरे लिए एक लिस्ट बना देगा। अब ये लिस्ट में आउटपुट क्या आ रहा है ये देखने के लिए मैं लगाता हूं माई लिस्ट को कॉल कर लेंगे हम। तो अब देखिए उसने लिस्ट बनाई कैसी है। उसने क्या किया, हर एक कैरेक्टर को लिया और उसको एक एलिमेंट बना दिया और लिस्ट में कन्वर्ट कर दिया। इसी को हम कहते हैं लिस्ट कंप्रहेंशन। तो इसके तीन हिस्से होते हैं स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर। पहला हिस्सा एक्सप्रेशन है, दूसरा है फॉर लूप और तीसरा है if condition जो ऑप्शनल है। और कोई भी चिंता की बात नहीं, मैं और कुछ एग्जांपल्स दूंगा तो और भी बेहतर तरीके से आप इसको समझ पाएंगे। बस ये शुरुआत है अभी के लिए। और अगर आपको चेक करना है कि वाकई में ये लिस्ट है या नहीं, वैसे तो स्क्वायर ब्रैकेट से ही समझ आ जाना चाहिए। आप टाइप को कॉल कीजिए, type of my list check कर लीजिए। तो ये देखिए ये रिटर्न कर रहा है लिस्ट, तो इससे कंफर्म हो जाता है कि ये लिस्ट है।
ठीक है, ये आ गया। अब हम इससे और कुछ चीज़ें आगे करते हैं। मान लीजिए मुझे जो स्ट्रिंग वेरिएबल था हमारा माई स्ट्रिंग, इसको अगर मुझे अपर केस में कन्वर्ट करना है तो हम कुछ इस तरीके से करेंगे जो हमें पता है, अपर फंक्शन हमने देखा है, अपर है लोअर है। अब यही चीज़ मैं लिस्ट कंप्रहेंशन के ज़रिए भी कर सकता हूँ। तो लिस्ट कंप्रहेंशन की ज़रूरत क्यों पड़ रही है अभी, अगर आप सोच पा रहे हैं, एक सिंगल वर्ड है जो स्ट्रिंग है, उसको हमें क्या करना है, हर एक कैरेक्टर को अलग अलग आइटम में कन्वर्ट करना है, तो इसलिए लिस्ट कंप्रहेंशन काम में आ रहा है। लेकिन अब मान लो कन्वर्ट करते वक्त उसको अपर केस करना है, तो इस तरीके से करेंगे हम। माई लिस्ट अपर एक वेरिएबल ले लिया, square bracket I for I in जो भी आपका स्ट्रिंग है, तो इससे पत, चलता पता है आपको कि ये क्या करेगा, प्रिंट करेगा। बस यहाँ पर एक्सप्रेशन में हम अपने हिसाब से लॉजिक लिखते हैं। हम कहते हैं आई डॉट अपर, ब्रैकेट्स को भूलना नहीं है पाइथन में आपको, और फिर इसी कमांड में मैं लिस्ट को कॉल कर लेता हूँ। तो देखिए अब आ गया अपर। अब धीरे धीरे आप समझते जाएंगे कि एक्सप्रेशन में हम क्या क्या कर सकते हैं। तो ये हमारे पास फ्रीडम है। एक्सप्रेशन का मतलब क्या, आप खुद से लॉजिक यहाँ पर बिल्ड कर सकते हैं इस तरीके से। तो ये दूसरा एग्जाम्पल है स्ट्रिंग के साथ। लेकिन मैं जब आपको नंबर्स के साथ एग्जाम्पल दूंगा तो और भी ये क्लियर हो जाएगा, इसलिए अभी हम नंबर्स पे आ जाते हैं। एक लिस्ट बनाते हैं numbers is equal to square bracket में रेंज का इस्तेमाल कीजिए या मैन्युअली नंबर्स लिख लीजिए आप। मैं ले रहा हूं एक से दस नंबर, आप कोई भी नंबर्स ले सकते हैं। और फिर हम इसको कॉल कर लेते हैं। रन किया, ये बना देगा हमारे लिए एक से दस तक की लिस्ट। तो सबसे पहले शुरुआत करने के लिए मुझे क्या करना है, मान लो इस लिस्ट के अंदर हर एक जो नंबर है उसको डबल कर देना है। तो ये काम हम लिस्ट कंप्रहेंशन के जरिए कितने आसानी से कर सकते हैं, ये देखिए। मैं एक नया वेरिएबल लेता हूँ, DBL list is equal to square brackets, हम लिखते हैं I for I in numbers. अगर मैं इतना ही लिख रहा हूँ तो जैसे कि वैसे नंबर्स प्रिंट हो जाएंगे। कॉल भी कर लेते हैं इसी लाइन में हम, डीबी लिस्ट, डीबीएल लिस्ट होना चाहिए था वो, डीबीएल लिस्ट रन करेंगे तो ये जैसे कि वैसे नंबर प्रिंट। अब बस क्या करेंगे, देखो एक्सप्रेशन में मैं कर देता हूँ आई को दो से मल्टीप्लाई, तो आप देखिए हर एक नंबर क्या हो गया, डबल हो गया। इस तरीके से आप बहुत चीज़ें कर सकते हैं। तो अलग-अलग चीज़ें ट्राई कीजिए। मान लीजिए हर नंबर मुझे दस ही ऐड करना है, तो बस दस कर दिया, वेरिएबल चेंज नहीं करता, वेरिएबल सेम ही रखता हूँ, बस मुझे अलग-अलग चीज़ें बतानी थी। देखो हर नंबर में क्या हो गया, लिस्ट के ऐड हो गया दस। तो ये है लिस्ट कंप्रहेंशन।
फिर आगे बढ़ते हुए अब और भी बेहतर इसको करेंगे हम, या अलग एग्जाम्पल। लिस्ट कंप्रहेंशन में तीन चीज़ें होती है। पहला होता है एक्सप्रेशन, दूसरा है फॉर लूप और फिर तीसरा होता है इफ स्टेटमेंट जो कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है। अब मैं इफ का एक एग्जाम्पल बताता हूँ। मान लीजिए ये जो हमारा लिस्ट है नंबर्स का, इसमें से कुछ नंबर्स ऑड है और कुछ इवन है। इसमें से मुझे सिर्फ इवन नंबर चाहिए। तो देखिए इसको कैसे हम ला सकते हैं। मैं एक नया वेरिएबल लेता हूँ इवन लिस्ट, और याद रखिए जब भी आप लिस्ट कंप्रहेंशन करते हैं तो हमेशा वो नया लिस्ट रिटर्न करता है आपको। जो पहला ओरिजिनल लिस्ट है उसको वो टच या चेंज नहीं करता है। और मैं ये प्रूव भी कर सकता हूँ। अगर हम देखिए नंबर्स को कॉल कर लेते हैं यहाँ पर, अभी अभी भी जैसे ही लिस्ट था पहले वैसा ही है वो, तो ये प्रूव हो जाता है। अब मैं अंडू कर देता हूँ कंट्रोल जेड से। हम लिखते हैं I for I in numbers और फिर इसके आगे हमें कंडीशन लिख सकते हैं इफ़ के साथ। इफ़ आई, इसको डिवाइड करने के लिए परसेंटेज साइन, तो मैं डिवाइड कर रहा हूँ दो से और कह रहा हूँ अगर इसका आउटपुट ज़ीरो आ रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, अगर किसी भी नंबर को आप दो से डिवाइड करके करते हो रिमाइंडर ज़ीरो आता है, इसका मतलब वो इवन नंबर है, और अगर वन आ रहा है इसका मतलब वो ऑड नंबर है। तो अब मुझे सिर्फ इवन नंबर्स चाहिए थे, तो ये देखिए इवन नंबर्स आ गए। और अगर आपको ऑड नंबर्स चाहिए तो बस यहाँ पर वन करना है आपको। इसको बस वेरिएबल का नाम मैं चेंज कर देता, ऑड लिस्ट। तो दोनों एग्जाम्पल है, ऑड के भी और इवन के। फिर आगे और क्या क्या कर, कर सकते हैं, देखिए ऐसी अलग अलग एक्सप्रेशंस या इफ कंडीशंस आप ट्राई करते रहिए। अब मान लो मुझे हर एक नंबर को स्क्वायर कर देना है, तो हम एक लिस्ट बनाते हैं स्क्वायर्स इज इक्वल टू, अगर हम लिखते हैं I for I in numbers, ये तो जैसा का वैसा ही रिटर्न करेगा। रन करेंगे इसको। तो स्क्वायर करने के लिए आपको करना है दो बार स्टार, दो बार मल्टीप्लिकेशन का साइन। अब देखिए हर एक नंबर हो गया स्क्वायर, वन का वन ही होगा, टू का फोर, थ्री का नाइन, इस तरीके से स्क्वायर हो जाते हैं चीज़ें। तो उम्मीद कर रहा हूँ अभी आपको बेहतर तरीके से समझ में आ रहा है लिस्ट कंप्रहेंशन, पहले एग्जाम्पल से भी कई ज़्यादा। और भी क्या क्या आप इफ कंडीशन में कुछ भी लॉजिक लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे सिर्फ लिस्ट में से वही नंबर चाहिए जो पाँच से बड़े हैं, तो आप सिंपली इस तरीके से लिखिए I for I in numbers, और यहाँ पर हम लिखेंगे आई ग्रेटर देन फाइव और एल एस टी को कॉल कीजिए।
ठीक है, यहाँ पर हमने इफ़ मिस किया। ये देखिए, अब नंबर छः और दस के बीच ही है क्योंकि पाँच से बड़े हैं। आप यहाँ पर और भी कंडीशंस लगा सकते हैं, जैसे मान लो आपको पाँच और नौ के बीच ही चाहिए तो आप बोल सकते हैं I and I less than equal to nine, तो ये फिल्टर कर देगा छः सात आठ और नौ। और एक काफ़ी इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है, मान लीजिए एक स्ट्रिंग है आपके पास जिसमें नंबर्स और अल्फ़ाबेट्स हैं इस तरीके से। ज़रूरी नहीं कि इसी सीक्वेंस में हो, कुछ भी रैंडमली आप लिख सकते हैं, बस ये याद रखिए कि इसमें कुछ अल्फ़ाबेट्स भी ऐड कीजिए और नंबर्स भी ऐड कीजिए। अब मेरा टास्क क्या है सिनारियो, दो चीज़ें मुझे चाहिए। मुझे कुछ ऐसा कोड लिखना है जिसमें से इस स्ट्रिंग में से मुझे नंबर्स को अलग करना है और टेक्स्ट को अलग करना है। ये भी एक कॉमन हो सकता है कि टास्क ना हो बट इंटरव्यू में ऐसी चीज़ें पूछते हैं। तो हम इसको कैसे लिखेंगे देखिए, हम एक वेरिएबल बनाते हैं L S T alpha is equal to, हम लिखते हैं I for I in my string. इससे क्या होगा, बस वो लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा हर एक आइटम को। लेकिन अब मैं कंडीशन ऐड कर देता हूँ, क्योंकि कंडीशन if से ऐड करने से क्या देखा हमने, फिल्टर कर देता है। तो मैं कह रहा हूँ कि अगर आई अल्फ़ाबेट है तभी मुझे रिटर्न करो, तो हम करेंगे is alpha function का इस्तेमाल, जो हमने पहले भी देखा है। अब मैं एल एस टी अल्फ़ा को कॉल कर लेता हूँ, रन किया इसको, क्योंकि यहाँ पर हमारा स्पेलिंग मिस्टेक हुआ है, is alpha. इसको दोबारा रन करेंगे। अब देखिए ए बी सी डी आया इस तरीके से। लेकिन अभी क्या हुआ यहाँ पर, ये आए तो है अल्फ़ाबेट्स अलग अलग, लेकिन ये लिस्ट है, मुझे लिस्ट नहीं चाहिए, इसको स्ट्रिंग स्ट्रिंग ही रखना है। तो बस हम इनको क्या कर देंगे, आपस में ज्वाइन कर देंगे। ज्वाइन करने के लिए आप क्या कीजिए, इस तरीके से ब्लैंक को हम डिनोट करते हैं सिंगल कोट ओपन और सिंगल कोट को क्लोज कर से। तो ब्लैंक एक इनिशियलाइज किया और या एम्प्टी स्ट्रिंग कह सकते हैं, और फिर ज्वाइन फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे और ये पूरा जो कोड है लिस्ट कंप्रहेंशन का, इसको अंदर डाल देंगे। इससे क्या हो जाएगा, ये आपस में सब चीज़ों को ज्वाइन कर देगा। अब ये लिस्ट नहीं है, अब ये है स्ट्रिंग। तो सिर्फ हम इसको दूसरा नाम देते हैं। इसी तरीके से मैं इस कोड को कॉपी कर लेता हूँ। अगर मुझे नंबर चाहिए तो हम लिखेंगे बस इस डिजिट और इसको हम चेंज कर देंगे, नंबर्स टू कर देते हैं क्योंकि पहले की लिस्ट था हमारा इसी नाम से, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। रन किया, तो ये देखिए आ गया। और आप इनका डेटा टाइप भी चेक कर लीजिए, अगर आपको डाउट है कि वाकई में ये कन्वर्ट हुआ है क्या, ये लिस्ट है या वाकई में कन्वर्ट हुआ या नहीं हुआ है। तो देखिए अभी एस टी आर है, आप इसको बस क्या कर सकते हैं कि इसको कन्वर्ट कर सकते हैं इंटीजर में, जैसे हमने पहले देखा है, बट अब ये लिस्ट नहीं है। तो इस तरीके से क्या है लिस्ट कंप्रहेंशन लिखते हैं हम। तीन चीज़ें हैं इसमें याद रखिए। पहला तो डिफ़ॉल्ट जो है लिस्ट हमेशा स्क्वायर ब्रैकेट से बनता है, फिर एक्सप्रेशन होता है पहले जिसमें कुछ भी लिख सकते हैं, फिर फॉर लूप है और उसके बाद है इफ कंडीशन. तो इस तरीके से हमने अलग-अलग चीज़ें कवर की है। इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए शुक्रिया, बने रहिए, धन्यवाद।